फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम बात करेंगे DIAMOND CRYSTAL STRUCTURE का। तो इसमें पहले आपको तो ये डायग्राम बनाना है। डायग्राम का वीडियो कैसे बनाना है करके उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हूँ वीडियो। तो ये डायग्राम पहले बनाने का है, फिर ये इसमें है क्या, diagonal, body diagonal रहता है। और body diagonal कैसे रहता है, ये एंड से लेके ये एंड तक ऐसा एक body diagonal रहता है। और यहाँ पे भी वैसे same back to front, front to back, front to back, ऐसे चार body diagonals रहते हैं। तो वो body diagonals में आपको कार्ब-, यहाँ पे कार्बन एटम है फॉर डायमंड, चार कार्बन एटम है। तो वो कहाँ पे है, body diagonals में है। तो दो नीचे है तो दो ऊपर है, अल्टरनेट है। यहाँ पे अभी समझो ये फ्रंट के body diagonal में है नीचे, तो ये फ्रंट के, अ, नीचे के बैक साइड में है। तो वैसे इसका अपोजिट फ्रंट ऊपर, तो वहाँ पे फ्रंट पीछे। तो वैसे करके यहाँ पे, यहाँ पे और एक बैक, यहाँ पे चार कार्बन एटम्स है ऐसे। फिर उसके बाद ऊपर फेस है। सो फेस क्या रहता है, यहाँ पे ऊपर front one two three four, and ये जो फर्स्ट स्क्वायर है उसका एक फेस, और वो जो बैक है उसका एक फेस। तो ऐसे करके सिक्स फेस हुआ। तो फिर उसके बाद में ये जो कार्बन एटम्स है, कार्बन का जो नेचर है चार बॉन्ड बनाता है। तो वो चार बॉन्ड बनाने के लिए क्या करेगा, आपके आसपास का क्या है वो उसके साथ बॉन्ड बना लेगा। तो पहले तो ये फ्रंट है और ये बैक है, तो पहले तो फ्रंट फ्रंट के साथ बनाएगा और बैक जो है वो बैक के साथ। तो ये फ्रंट है, ये एक एटम के साथ, फिर बाकी दो है वो बॉन्ड इसके साथ फेस के साथ करेगा। तो इसका तीन हो गया और एक ये फ्रंट है तो फ्रंट के साथ बनाएगा। तो वैसे करके चारों एटम्स आपके फ्रंट जो है वो फ्रंट में और बैक जो है वो बैक के साथ बनाएगा, फेसेस के साथ। और ये जो कार्बन एटम है ये कहाँ से आ रहा है, मतलब एंडिंग जो भी है, तो वहाँ से पहले एक बॉन्ड बना लेगा, फिर बाद में आगे का दो फेसेस एंड देन फ्रंट है तो फ्रंट, बैक है तो बैक। तो वैसे करके इसका डायग्राम बनेगा। और इसका एंगल जो है 109.5 है। तो वीडियो का उसका ठीक से बताया हूँ मैंने ड्राइंग कैसे करना है करके, उसका लिंक नीचे है। फिर यहाँ पे आपको ऐसे लिखना पड़ेगा, the diamond crystal structure is form due to the interpretation of carbon along the body diagonals, that is body diagonal में ही वो कार्बन एटम्स आ रहे हैं। And then foreign sublattice up to one fourth, तो इसका डिस्टेंस जो है तो ये वन फोर्थ रहता है। और body diagonal आपका यहाँ से लेके यहाँ तक है, तो ये पूरा डिस्टेंस में यहाँ पे ये वन फोर्थ में रहता है। ये एटम ऐसे सिचुएटेड है सब जगह पे वन फोर्थ के डिस्टेंस में। And then the network of solid compresses, ये सब आपको बाकी के इसमें इंफॉर्मेशंस बुक में मिल जाएंगे, वो लिखना है आपको बस दो तीन लाइंस। और उसका एंगल क्या है 109.5।
And then effective number of atom निकालना है। सो एन निकालना है। N equal to one eight into corner N of corner plus one by two into N of face plus one into N of centre जो है, उसको मैं बी ये किया हूँ। तो अभी यहाँ पे कॉर्नर्स कितने हैं? One two three four five six seven eight तो आठ कॉर्नर्स रहते हैं। So one by eight into eight plus faces का है छः। सो हाफ़ हाफ़ का ये रहता है। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे यहाँ पे जो एटम रहेगा, उसका आधा हिस्सा अंदर रहेगा और आधा हिस्सा बाहर रहेगा तो वो फेस का है। और कॉर्नर्स का यहाँ पे वन फोर्थ और वन बाय एट का कंट्रीब्यूशन होगा, क्योंकि यहाँ पे और एक क्यूब आएगा, यहाँ पे और एक क्यूब आएगा, यहाँ पे और एक क्यूब आएगा तो वैसे। तो फेस हुआ six plus one into centres में। तो अभी सेंटर्स में आप देखेंगे तो आपके पास चार कार्बन एटम्स है। तो वन इंटू फोर हुआ तो इसका कैंसिलेशन होगा टू थ्री ज़ा six eight eight one one plus three plus four so it is eight so N equal to eight हुआ। फिर इसके बाद कोऑर्डिनेशन नंबर निकालेंगे। सो कोऑर्डिनेशन नंबर क्या रहता है? आपके एटम सेंटर से जो आसपास है। सो कोऑर्डिनेशन नंबर यहाँ पे क्या होगा? सेंटर से देखेंगे तो यहाँ पे चार ही एटम्स है जो आसपास है। So it is equal to four तो ये याद रखना है एन निकाला आठ कोऑर्डिनेशन नंबर चार। तो इसके बाद आपको निकालना है relation between A and R क्या रिलेशन है? तो आप यहाँ पे क्यूब देखेंगे तो उसमें body diagonal मैंने बोला था, ये लास्ट एंड से लेके ये लास्ट एंड बैक से लेके फ्रंट यहाँ तक। तो ये आपका body diagonal है। तो इसका तो आपको मालूम है ए और इसका भी ए लेकिन आपका ये जो बनेगा ट्रायंगल तो ये ऐसे ट्रायंगल बनेगा। इसमें आपका नीचे वाले का फेस आ रहा है। सो फेस का मैंने बोला था रूट टू ए रहता है वैल्यू अब इसका रूट थ्री ए इसका भी मैं वीडियो लिंक नीचे डाल देता हूँ, ये कैसे आता है करके। फिर बाद में आपका ये ए ओ और ये डी इसको मैंने नेमिंग किया है। सो ए ओ डी ओ ऐसा पॉइंट है वन फोर्थ में है डिस्टेंस में, जहाँ पे आपका कार्बन एटम है। जैसे मैंने यहाँ पे बोला था वन फोर्थ के डिस्टेंस पे यहाँ पे कार्बन एटम है। सो यहाँ पे एक एटम है और यहाँ एंड में एक एटम है और यहाँ पे एक एटम है। सो वो ही इसको अभी मैं यहाँ पे दूर बनाया हूँ, लेकिन ये बहुत छोटे रहते हैं तो पास ही रहता है पूरा। सो यहाँ पे जो सेंटर में आता है, ये ओ ए और डी सो इसका रेडियस क्या होगा? Two R that is R और ये are to are हुआ, और इसका आर और इसका आर तो अभी यहाँ पे देखेंगे तो इसका ये body diagonal क्या है? रूट थ्री ए तो A O equals to क्या मिलता है आपको, one fourth of one by four of A D. यहाँ पे जैसे कार्बन एटम है, ए ओ इक्वल्स टू कितना हुआ, वन फोर्थ है ना ए डी पूरा, तो ए डी पूरा का वैल्यू कितना है, रूट थ्री है, तो उसको वहाँ पे पुट करेंगे। बट यहाँ पे ए ओ का वैल्यू कितना आ रहा है, यहाँ पे आर है और यहाँ पे आर है, so R plus R two R हुआ, so A O equals to two R. तो आपको दो वैल्यू मिल रहा है, A O equals to one fourth of A D, तो A O equals to two R, तो ये टू आर यहाँ पे पुट करेंगे तो क्या होगा, two R equal to one fourth of A D. So यहाँ पे लिख रहा हूँ two R equals to one fourth of A D. तो ए डी का वैल्यू मैंने क्या बोला, ये पूरा ए डी है, body diagonal रूट थ्री है, तो वहाँ पे ए डी की जगह पे लिखूंगा रूट थ्री है। सो ए का वैल्यू चाहिए, सो ए इक्वल्स टू बाकी सब जो भी है वो वहाँ पे शिफ्ट कर रहा हूँ, तो फोर टू ज़ा eight R upon root three. So यहाँ पे मिल गया relation between A and R, तो ए मिल गया, एन मिल गया है, तो अभी simply APF calculate करना है। So APF equals to N into volume of atom upon volume of a unit cell. So N into four by three pi R cube upon volume that is A cube. So यहाँ पे एन का वैल्यू क्या है हमारा, जैसे कैलकुलेट किया था eight into four by three pi R cube upon A cube. A क्या है अपना, eight R upon root three, so eight R upon root three raise to cube. तो अभी यहाँ पे क्या करेंगे, फर्दर सॉल्व करने के लिए यहाँ पे फोर एट ज़ा थर्टी टू अपॉन थ्री पाई और यहाँ पे आर क्यूब डिवाइडेड बाई यहाँ पे एट क्यूब और यहाँ पे divide by root three whole cube और R cube. So R cube और आर क्यूब कैंसिल हुआ, सो बचे जो कॉन्स्टेंट्स है उसको आपको ये करना है। So that is thirty two pi upon three into eight cube और ये जो है ये ऊपर चले जाएगा, that is root three cube. तो अब इसको वैल्यूज़ कैल्सी में डालेंगे। सो ये वैल्यूज़ मैंने कैल्सी में डाला तो आंसर आ रहा है APF का ज़ीरो पॉइंट थ्री फोर। सो यहाँ पे लिख देंगे APF that is atomic packing is zero point three four मिल गया है। तो अभी हमें पैकिंग एफिशिएंसी निकालना है। जैसे APF आता है उसके बाद हम निकालेंगे packing efficiency that is equal to APF into hundred. So that will be equal to zero point three four into hundred, that will be equal to thirty four. So P निकल गया। फिर उसके बाद वॉइड स्पेस निकालेंगे। So void space empty spaces equal to one minus APF जो है, so that is one minus zero point three four. So the answer comes out to be one minus zero point three four, zero point six six.
ये मिल गया आपको वॉइड स्पेस। तो वॉइड स्पेस परसेंटेज निकालने के लिए क्या करेंगे, वॉइड स्पेस जो मिला है इंटू हंड्रेड करेंगे तो क्या होगा, सिक्सटी सिक्स परसेंट मिलेगा आपको, that is zero point six six into hundred. तो ये मिल गया आपको वॉइड स्पेस परसेंट। सो यही था आपका कैलकुलेशंस, और ये डायग्राम का वीडियो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे देता हूँ। That's all, thank you.